तार्गेट विदालोग के आनलाइन प्लेटफार्म से मैं पंडित अम्रेश भट आप सभी हिंदी छात्र छात्राओं का हार्दी कभिनेंदने करता हूं हम लोग संग्या को पढ़ चुके हैं सर्वनाम को देखा जाता है इस सर्वनाम किसे कहते हैं यह सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं यह सर्वनाम के बारे में हम होल बात करते हैं सर्वनाम मैंने संग्या डीटेल से पढ़ाया और आसा करता हूं कि वो समझ में आया भी होगा सर्वनाम में अब हम सर्वनाम पर कुछ बातों पर हम चर्चा करते हैं तो सर्वनाम को कुछ टॉपिक के अंतरगत हम क्या करते हैं? देखते हैं. इसमें पहला ही अगर हम पहला कोश्चन्स करें सर्वनाम के संदर में तो ये कह सकते हैं कि सर्वनाम किन सब्दों से मिलकर बना हुआ है? ठीक है? यहाँ अगर हम सर्वनाम के हेडिंग डाल दें ठीक है? तो पहला कोश्चन हो सकता है कि किन शब्दों से मिलकर बना है. ठीक है? पहला पॉइंट हो सकता है? दूसरा पॉइंट यह हो सकता है कि आखिर सर्वनाम की आवस्चता क्यों? आवस्चता क्यों? कारण क्या है? अखिर क्यों आशकता पड़ी? इसके कारण क्या है? इस रूप में भी हम क्या सर्वनाम को देख सकते हैं? इसके अत्रिक्त सर्वनाम के बारे में अगर हम कहें कि सर्वनाम की परिभासा सर्वनाम की एक परिभासा दिया जाए उसके बारे में चौथे पॉइंट में हम कह सकते हैं सर्वनाम के भेद पर बात कर सकती है सर्वनाम के भेद पर चर्चा हम करें और पाँच मों पॉइंट हम कर सकती है सर्वनाम के प्रकार पर हम बात करें सर्वनाम के प्रकार पर हम बात करें ठीक है, तो ये जो है सर्वनाम, इसको हम सर्वनाम के प्रकार, इसको भेद मत कहिए, इसको सर्वनाम की संख्या बोल दीजिये, सर्वनाम की संख्या क्योंकि भेद और जो है, कितनी होती है, सर्वनाम के प्रकार या भेद ये कही होते हैं, अगर इन पांच पॉइंट को हम बात करें, तो सर्मनाम को आसानी से समझा जा सकता है पहला पॉइंट एक एक पॉइंट को ले करके हम आप से बात कर रहे हैं आसान तरीके से समस्ते हुए चलेंगे बहुत कोई इस कठिनाई नहीं है इन सब टापिक में एक अपने मानस को खोल दीजिएगा यानि मस्तिस्क को खोल दीजिएगा और देखेगा सर्मनाम किन शब्दों से मिलकर के बना है पहला कुश्च अगर हम सर्मनाम को देखते हैं तो एक सब्द आपका आता है सर्म और दूसरा सब्द आता है नाम ये क्लियर हुआ कि सर्मनाम दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ है पहली चीज जिसमें सर्म का आसे क्या है सभी से और नाम का आसे नाम से ही है या संग्या से है ठिक यानि सभी नाम से या सभी संग्या से इसका आसे होता है तो पहले कोस्चन्स का एंसर आपको मिला कि सर्मनाम दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ है जिसमें सर्म का अर्थ सभी और नाम का अर्थ नाम अथवा संग्या होता है अरथात जो सभी नामों के अस्थान पर प्रियुक्त हो वही सर्मनाम है ऐसा हम कह सकते हैं तो यह एक पहली चीज यह पहले question का answer दूसरा question यह कहता है कि आखिर इसकी अवस्चक्ता क्यों पड़ी कारण क्या है दूसरा questions दूसरा जो अवस्चक्ता क्यों पड़ी आखिर क्यों संग्या से काम नहीं चला क्यों हम सर्म नाम को लाए कारण कोन है मैं बेरी सुगरी वही प्यारा फई कारण क्या है किसी के आने का कुछ न कुछ कारण होगा तो उन कारणों को भी जानना पड़ेगा तो कारण क्या आपको मिलेंगे कि भासा जितनी अधिक प्रवाहित होती है देखे भासा के प्रवाह के लिए आप कह सकते हैं भासा के प्रवाह के लिए भासा को गत्सील बनाने के लिए गत्सील बनाने के लिए बनाने के लिए भासा को शुन्दर बनाने के लिए बहाशा को सुन्दर बनाने के लिए बहाशा को उतक्रिष्ट बनाने के लिए बनाने के लिए हम तमाम ऐसे बिंदु हैं कि जिसके लिए हमको सर्वनाम किया हो सकता पड़ी अगर सर्वनाम नहीं रहता तो बहाशा खंडित हो जाती है जैसे माल लेजिए कि किसी का नाम लेते हैं ठीक अब मैं एक सिंटेंस लिखता हूँ माल लेजिए मैंने लिखा कि रानी का एक सेंटेंस में लिखूं यहां से लिखता हूँ रानी का विवा हो गया ठीक है रानी रानी के पती अच्छे है ठीक है रानी की लड़की का नाम रानी की लड़की का नाम क्या लिख दें मैंना रानी की लड़की का नाम ठीक है माल देजिए पानी है मैं लिख देता हूँ पानी है नाम तो नाम कुछ भी हो शकता है आप ये बताईए कि इससे भासा में क्या हो रहा है इससे भासा हमारी खंडित हो जा रही है और जब भासा का खंडन होता है तो भासा में प्रवाह नहीं होता है भासा में गत्सीलता नहीं आती है भासा सुन्दर नहीं होती है भासा उतक्रिष्ट नहीं हो सकती है भासा की कोटी क्या हो जाएगी निक्रिष्ट हो जाएगी हम संग्याओं का प्रयोग किया है हम एक ही संग्या रानी संग्या बार बार हमने क्या किया है प्रयोग किया है बार बार प्रयोग किया है जब हम रानी को बार-बार प्रियोग कर रहे हैं और इसकी अब सिकता है नी इसके आने से पहली ब्रिक फुली स्टाप लग जया रहा है तो हम संग्या के अस्थान पर क्या करते हैं कुछ सब्द रखते हैं संग्या के अस्थान पर कुछ सब्द रखी चलिए अब संग्या के अस्थान पर क्या सब्द रख सकते हैं तो रानी का विवा हो गया अब रानी के अस्थान पर हम क्या रख दें उसके रख दें उस रख देते हैं उस रख देते हैं अब क्या हो जाएगा उसके एकारक्षिहन है उस क्या हो जाएगा उस अभी मैं बता रहा हूँ उसके दो बच्चे हैं रानी के अस्थान पर वह हम लिखते हैं वह पढ़ती भी है इस रानी के अस्थान पर हम उस लिखते हैं उसके पती अच्छे हैं यहां भी उस लिखते हैं चली है उसकी लड़की का नाम पानी है अब जब ये हम लिख देंगे तो क्या होगा अब sentence ये पहली बाद fully stop हट जाएगा और इसको हम क्या कर देंगे हटा देते हैं अब क्या हो जाएगा रानी का विवा हो गया रानी का विवा हो गया और यहां पर उस लिख देंगे तो लिख देंगे रानी का विवा हो गया उसके दो बच्चे हैं ठीक है यहां भी हटा देंगे रानी जहां जहां है वहां वहां हम हटा देंगे कि यहां से भी हटा देजिए यहां से भी हटा दिजिए और यह फूल इश्टाफ हतारते चले जाईए अब यहां देखिए रानी का विवा हो गया उसकी दो बच्चे हैं वह पढ़ती भी है उसके यानि यहां पर उश लिख दिजिए उसके पती अच्छे है उसकी लड़की का नाम पानी है ठीक अब यहां पर यह देखिए कि यहां पर क्या हो गया एक सेंटेंस आपका बन गया एक सेंटेंस जब बन गया तो पूरा का पूरा यह जो है भासा में प्रवाह आ गई भासा में गतिसीलता आ गई और भासा यह लगा कि हाँ यह सारगर्भित है तो आप जो है यहाँ पर आपे कह सकते हैं कि संग्या जहां जहां प्रयुक्त हुआ है सरवनाम यानि सबका नाम क्या होगा कि संग्या के अस्थान पर जो प्रयुक्त हुआ है ऐसा सब्द जो संग्या के अस्थान पर प्योगत हुआ है और संग्या का ही अर्थ दे रहा है लेकिन भासा को गत्सील बनाए रहा रहा है भासा को प्रवाहित बनाए रहा है वही क्या होता है सर्वनाम होता है बास हो मैँ, तो यहां पर क्या हो जाएगा, यह सर्व नाम हो जाएगा, तो आवस्केक्ता क्यों पढ़ी? क्योंकि भाषा को गत्सील, भाषा को प्रवाहित बनाना है, यानि दो बातें यहां से आपको दो पॉइंटों पर हमने बात किया कि किन सब्दों से मिलकर के बना हुआ है इस पर हमने बात किया तो सर्व और नाम सबसे मिलकर के बना हुआ है आवस्चक्ता क्यों पड़ी क्योंकि बहासा को प्रभाहित बना करने के लिए इसकी अवसक्ता हमको पढ़ती है इसके अलामा अगर हम परिभासाओं पर आते हैं तो ये देखते हैं मैंने कहा कि परिभासा यहीं से आप निकाल लीजिए आप स्वेम से परिभासा बनाईए परिभासा क्या होगी एक आसान परिभासा कहा जाता है कि संग्या के अस्थान पर यहाँ संग्या था न तो एक परिभासा आप लिखेंगे और परिभासा क्या लिखेंगे अगर हम तीसरे बिंदु पर बात करें तो इस तीसरे बिंदु में हम क्या लिख सकते हैं ऐसा लिखेंगे परिभासा ठीक है परिभासा अब सर्मनाम की परिभासा जब हुम लिखेंगे तो लिखेंगे संग्या के अस्थान पर ऐसा पहला परिभासा एक आसान परिभासा संग्या के अस्थान पर अस्थान पर प्रियुक्त होने वाले सब्दों को सर्मनाम कहते हैं पहला ये परिभासा आपकी हो गई कि संग्या के अस्थान पर तो आप देखने हैं संग्या के अस्थान पर जो जो प्रियुक्त होगा हो वो क्या हो जाएगा सर्मनाम होगा यानि उस क्या है वह क्या है इस सब क्या है सर्मनाम है जो भी संग्या के अस्थान पर प्रियुक्त होगा और उसी का अर्थबोध करेगा वही सर्मनाम हो जाएगा बात समझाई तो एक परिभासा आप ऐसा दे सकते हैं कि संग्या के अस्थान पर प्रियुक्त होने वाले सब्दों को हम क्या कहते हैं सर्मनाम कहते हैं दूसरे अस्थान पर कह सकते हैं सबही नामों के अस्थान पर जिन सब्दों का प्रयोग किया जाए ऐसा कह सकते हैं परिभासा नंबर एक हो गया परिभासा नंबर दो आप कह सकते हैं सब ही नामों के अस्थान पर जिन सब्दों का प्रियोग किया जाता है जिन सब्दों का प्रियोग किया जाता है किया जाता है उन्हें सर्व नाम कहा जाता है किया जाता है यह तो यह हो गया कि सब्दों के अस्थान पर जिन सब्दों जहां जहां नाम है वहां वहां हम प्रियोग करते हैं लेकिन उस उसी का अर्थ वह देता है तो वह सर्व नाम कहलाता है है एंज यह थोड़ा सा हम क्लिस्ट परिवास आप से बात कर रहे हैं हम क्लिस परिवासओं पर थोड़ा सा आप से बात कर रहे हैं एक परिवासा परिभासा तीसरी नंबर की परिभासा अगर हम बात करें तो एक परिभासा ऐसा लिख सकते हैं कि तीसरी नंबर की परिभासा की हम बात करें कि ऐसा लिखते हैं सर्मनाम कि या ऐसा लिखते हैं संग्या की अस्थान पर कि संग्या की अस्थान पर प्रयुक्त शब्द जब पुर्वा पर शंबंध पुर्वा पर संबंध को दर्शित करता है तो उसे सर्वनाम कहते हैं ठीक है ऐसा भी लेख सकते हैं चोथा एक और भी कह सकते हैं जो प्राया है लोग भी बताया करते हैं सर्वनाम वेविकारी सब्द होते हैं कर जो पुर्वा पर संबंध के आधार पर जो पुर्वा पर अब जो पुरुवा पर शंबन्ध के आधार पर संग्या के अस्थान पर प्रयूक्त होते हैं इस सब जितनी भी परिभासाएं मैं आपको बता रहा हूं ठीक है इस परिभासाओं से आप दिक्कत में मत आएए सब सारी परिभासाएं आसान सी परिभासा है अभी मैं इसको आपको समझा दूंगा यह आपको समझने आ जाएंगी ठीक है इसलिए अप केंसर मत लीजिएगा कि यूमारा इसको थोड़ा सा ऐसे हम कर देते हैं अब यह पूरा का पूरा आपको दिखाई देने लगा कि यहां देखिए परिभासा क्या कहती है पहले उसको देख लीजिए पहला संगया के अस्थान प्रणुक्त होने वाले सब्द सर्वनाम कहलते हैं बात सही है जहां जहां रानी प्रियोग था वहां वहां अपने लगाया सेंटेंस बना संगया की परिभासा हो गई यानि बिल्कुल सही है सभी नामों के अस्थान पर जिन सब्दों का प्रियोग किया जाता है सर्वनाम बात एकदम सही है जहां जहां नाम आए और प्रियोग किये वह भी क्या सर्वनाम हो गए यह दूसरी बात भी सही है तीसरी बात करें संग्या के अस्थान पर प्रियुक्त सब्द जब पुरुवा पर संबंध को दर्शित करता है तो उससे सर्वनाम कहते हैं अब यहां पर मात्र एक बात आपको समस्या कर रहे होगे वह पुरुवा पर बस यह जान लेंगे तो काम समाथ तो कुछ भी नहीं है पुरुवा पर संबंध होते हैं कि जो पहला है उससे आपका क्या जो पहले वाला है उससे आपका संबंध है की नहीं यानि उस संबंध पर ही आधारित है की नहीं यानि ऐसा जैसे आप यूँ कह सकते हैं कि मान लिजिए कि रानी का बिबा हो गया यह सेंटेंसी हम लेते है ठीक तो रानी का विबा हो गया उसके दो बच्चे हैं अब मान लिजिए कि यही सेंटेंस मैं यहाँ पर ब्रेक कर दूँ अब ध्यान से समझेगा बहुत आसान सा चीज है पुरुबा परसमंदीसी को बहुत सारे लोग मैं देखता हूँ ना इतना बढ़ा चड़ाग बताते हैं जैसे लगता है कि ब्रम्हांड में वही एक वतार लिए हैं कि जो इसको बता रहे हैं अरे साधारन सी बात है इसी पुस्तकों में ज्यान छिपा हुआ है जो पढ़े लेगा समझ लेगा उसको आ जाएगा लेकिन कोई कोई मैं देखता हूँ एक आज सब्द ऐसा पा जाएंगे जो बच्चे नहीं जानते हैं अब उस पर ये भी बहुत सारे तो टीचर को मैं भी सुना कि बड़े बड पाना देंगे सीधी सी बात है इसमें कुछ ऐसा नहीं है आप बस आप अभी उतनी गहराई से पढ़ा रहे हैं यहीं अंतर है सिर्फ और कुछ भी नहीं है तो ध्यान से समझेगा ऐसा कुछ भी नहीं है इसमें यह समझना कठिन होता है चूंकि एक बार पूछ दिया गया ह है इसी अधार पर तो बस हो गया है इसके पहले अब छोड़िए यहां बस इतना आप जानी है माल लिजे यह सेंटेंस में लिखू राणी का विवाह हो गया उसकी दो बच्चे हैं यह आप ध्यान दीजिएगा मैं थोड़ा सा पेच्चेंद करूँगा यही उदाहरन मैं आपसे ले रहा हूं बाकी बहुत सारे उदाहरन मैं ले लूँगा राणी का विवाह हो गया हो गया है उसके हमको यह बताइए कि रानी का विवाह हो गया है यह जो उश है यह के तो आपका परसर्ग है कारक चीहन है इसको आप अलग भी जब सरवनामों के साथ कारक चीहन आते हैं तो एक में आते हैं जब संग्या के साथ कारक चीहन आते हैं तो अलग-अलग करके आते हैं इसलिए आप जब भी देखेगा यहां अगर रानी लिख दिया जाए तो रानी के साथ के नहीं रहेगा रानी के हो जाएगा रानी के दो बच्चे हैं चुकि संग्या है तो संग्या के साथ परसर्ग जो होते हैं जो कारक चीहन अभी वक्ती जो होते हैं वो अलग हो जाते ह और सर्वनाम के साथ वह कारक शेहने क्या होते हैं एक में लग जाते हैं और कोई बात नहीं है तो यह उस क्या है सर्वनाम है किसके अस्थान पर आया है रानी के अस्थान पर आया है ठीक है तो अब यह उस क्या हो गया सर्वनाम हो गया लेकिन ऐसा सर्वनाम हुआ कि जो रानी से संबंध अस्थापित कर रहा है यानि यह जो उस सर्वनाम है यह उस सर्वनाम किस से रानी से यानि अपने पुरुव पर जो पुरुव संग्या प्रयुक्त हुई है उसी संग्या के संबंध पर आधारित है इसी को पुरुव पर संबंध कहते हैं अगर यहां पर कोई ऐसा सर्वनाम आ जाए जो सही नहीं बैठ है तो वो पुरुव पर संबंध नहीं बनाएगा और सेंटेंस को गलत कर देगा जैसे मान लिजे रानी का विबा हो गया उसके अस्थान पर अगर मैं वह लिख दूँ ठीक है वह लिख दूँ तो वह के दो बच्चे हैं अब यह भी सर्वनाम है लेकिन यह सर्वनाम रानी के साथ संबंध नहीं अस्थापित कर रहा है यानि इसके साथ पुरुव पर सर्वनाम होते हुए भी गलत हो जाएगा तो सर्वनाम केवल संग्याओं के अस्थान पर प्रियुक्ति कर नहीं है बलकि संग्याओं के साथ पुरुवा पर संबंध जब अस्थापित करते हैं तो उसे ही हम क्या कहते हैं सर्वनाम कहते हैं तो एक जो बिस्तृत परिभासा हो गई आपको व्याकरणिक रूपसे परिभासा जो हो गई वह यही हो गई इसी को आप चाहे जो भी आप sentence बना लिजे चाहे जो भी उदाहन आप ले लिजे मान लिजे कि मैं उदाहन लेता हूँ राधा एक अन्य उदाहर लेता हूँ और आपको पुना समझा देता हूँ मानली ये लिखा गया है राधा मतूरा जायेगी और ठीक है राधा मतूरा जायेगी और राधा कृष्ण से मिलेगी कृष्ण से मिलेगी ठीक है मैंने ये बताया कि आपको संग्याओं के अस्थान पर प्रयुक्त होता है ये तो बाते आपको क्लीर हुई पहली चीज़ अब मैंने ये भी बताया कि संग्या के अस्थान पर प्रयुक्त होए लेकिन कैसा पुरूआ परसंबंध बना होगा कि तभी तो बेसिकली सर्मनाम होगा तभी उसका प्रियुक्ति करना सर्मनाम तो हो जाएगा लेकिन सेंटेंस बैठाने में पुरुआ पर संबंध नहीं बैठेगा तो सेंटेंस गलत हो जाएगा अब यहां राधा मथूरा जाएगे और राधा कृष्ण से मिलेगी तो यह तो कन्शूजन वाली चीज है पहले चीज दो को ले करके है दो राधा है कि एक राधा है इसको हटा कि इसको हटाने के लिए वाक्य को क्लियर करने के लिए भासा को अस्पष्ट करने के लिए भासा को प्रवाहित बनाने के लिए इस राधा को आपको क्या करना पड़ और इस हटा करके राधा मतुरा जाएगी और वह कृष्ण से मिलेगी अब यहां बताएए यह जो वह सर्वनाम प्रियोग हुआ है यह राधा के साथ सम्मंध बना रहा है कि नहीं बना रहा है तो यही राधा और वह के बीच में जो सम्मंध बना रहा है इनी सम्मंधों को हम पुर्वा पर शमंध कहते हैं क्या कहते हैं पुर्वा पर शमंध कहते हैं तीक है अगर यह सम्मंध यहां वह नौ लिख जाए राधा मतुरा जाएगी और माल लेजे यहां पर उस लिख दें यहां पर हम उस लिख दें इस वह को हटा दें तो क्या यह उस राधा से पुर्वा पर समंध स्थापित करेगा तो आपका उत्तर आएगा नहीं करेगा यह उस सर्वनाम यहां पर सर्वनाम होते हुए भी वाक्य को गलत कर देगा इसलिए सही नहीं है तो आपको ऐसा यानि अब हम परिभासाओं पर आते हैं जो मैंने आपको परिभासा यहां पर बताई है अब देखे संग्या के अस्थान पर प्योक्त सब्द जब पुरुवा पर संबंध को दर्शित करता है यानि पुरुवा पर संबंध को जब दर्शित करता है तो उसे ही सर्वनाम कहते हैं यह भी आपकी परिभासाओं सही हुई इसके तरिक सर्वनाम वे विकारी सब्द है तो संग्या सर्मनाम क्रिया विसेसं ये विकारी शब्द होते हैं विकारी मतलब परिवर्तन होते हैं अब्य जो है अविकारी नहीं होता है अब्य जो है परिवर्तनिया नहीं होता इसलिए अविकारी है तो ये कहते हैं सर्मनाम वे विकारी बदल जाते हैं तो सरवनाम वे विकारी शब्द होते हैं जो पुरुवा पर संबंध के आधार पर संग्या के अस्थान पर प्योगत होते हैं तो यह भी आपकी परिभासा क्या हो जाती है सही हो जाती है तो परिभासाएं है परिभासाओं को निर्मित करना यह आपका काम हो जाता है सामानने सी बात है कि आप इन परिभासाओं को स्वैम अब समझ गए है तो आप अपने तरीके से हम निर्मित कर सकते हैं अपने तरीके से समझ सकते हैं ति ये रहा आपका क्या परिभासा और आशा करता हूँ परिभासा आपको समझ में आ गई होगी यानि सर्वनाम की परिभासा को भी हमने बात किया और समझा दिया आपको और आशा है ये समझ में आ गया होगा अब हम चोथे पॉइंट पर आते हैं सरुनाम की संख्या कितनी है ठीक है चोथे पॉइंट पर आते हैं तो चोथा पॉइंट कहता क्या है सरुनाम की संख्या सरुनाम की संख्या इस पर थोड़ा सा विद्वानों में मतभेद है सर्मनाम की संख्या को ले करके कोई-कोई 13 कहता है कोई-कोई 11 करता है यानि अपने अधार पर लोग करते हैं लेकिन एक सर्मनाम सर्मान निमत के आधार पर सर्मनाम की संख्या की अगर हम बात करें तो सर्मनाम की संख्या कितनी होती है वह 11 होती है यानि सर्मनाम की संख्या कि होते हैं इसको आपको देखना है तो पहला एक सरनाम होता है वो सरनाम होता है मैं सरनाम क्या होता है मैं होता है और मैं का बहवचन क्या होता है हम होता है मैं एक हो गया इसके बाद तू क्या होता है तुम होता है इसके अतुरिक्त यह का बहुबचन यह होता है वह का बहुबचन वे होता है शो शो का बह बचन से भी होता है कहीं-कहीं सो भी आपको मिलेगा यानि इसके अत्रिक्त आपको बचन में परिवर्तन वो नहीं होते हैं जो जो भी सर्मनाम है जो शो आप कौन क्या आप कौन क्या कोई कुछ ठिक यही आपके क्या होते हैं यह संख्या एक दो ती चार पांच छे साथ आठ नो दस इग्यारह यही आपके कितने सर्मनाम होते हैं तो यही सर्मनाम आपको भिन भिन अस्थानों पर प्रियोग किये जाते हैं यानि संग्याओं के अस्थान पर यह क्या किये जाते हैं प्रियोग किये जाते हैं तो यानि सर्वनामों की संख्या कितनी होती है तो सर्वनामों की संख्या आप से अगर पूछा जाएगा तो आप बताएंगे सर्वनामों की संख्या 11 होती है ठीक है और ये 11 यही होता है इसी को भीन भीन रूपों में इसका बहुबचन नहीं होता है ऐसे ही ये प्रियुक्त होते हैं इसका बहुबचन होता है एन इस रूप में भी ये प्रियुक किया जा सकते हैं तो ये बहुबचन और एक बचन नहीं डाइरेक्ट आपको सर्मनाम पूछा जाएगा और भेद के बारे में यहां से ज्यादे और उदारंड के रूप में पूछा जाता है ठीक है? तो यह रहा आपका सर्वनाम की संख्या जिस पर हमने सर्वनाम की संख्या आपसे जिक्र कर दिया चलिए अगले पर हम चलते हैं यानि पाँचवे पॉइंट पर अगर हम चलें तो आपके आजाएंगे सर्वनाम के भेद पाँचवे पर हम चलनेते हैं तो आपके आजाएंगे सर्वनाम के भेद या कह दीजिए सर्वनाम के प्रकार ठिक तो सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं तो आप जानते हैं सर्वनाम छे प्रकार के होते हैं कितने प्रकार के छे प्रकार के होते हैं वो सर्वनाम कौन-कौन से होते हैं आपको यही देखना है पहला सर्वनाम पुरुष वाचक सर्वनाम पुरुष वाचक सर्वनाम हाला इसका भी विवाजन है मुक्तम पुरुष मद्ध्यमपुरुष मैं जब इसको डिस्क्राइब करूँगा तो आपको बताऊंगा दूसरा को कि निश्यवाचक कि निश्यवाचक सर्वनाम कि तीसरा को निश्यवाचक सरनाम ठीक है चोथा संबंध वाचक्रमा संबंध है वाचक सर्वनाम पाचमा प्रश्न वाचक सर्वनाम और छठा निजवाचक सर्वनाम निजवाचक सर्वनाम ठीक है यही आपके कितने छे प्रकार के सर्वनाम होते हैं जहां से आपको कोश्चन्स पूछे जाते हैं तो पूरुष वाचक निश्चे वाचक संबंध वाचक प्रश्ण वाचक को निजवाचक इसका अगर एक कोड याद कर लीजए मैं कहूं यह तो मैं बैस वह से लिख दिया हूँ आप याद करने के लिए किसी भी रूप में याद कर सकते हैं जैसे अपना सपना अपना सपना मनी मनी एक फिलम आया था ना अपना सपना अगर आप याद कर लेते हैं तो समझेगा कि आपको एक लियर हो जाएगा औ से क्या होगा भी औ से अनिश्चे वाचक पॉसे क्या हो जाएगा प्रश्ण वाचक हो जाएक नहीं दोपव है तो एक पूरुस वाचक कर लिए एक प्रश्ण वाचक कुछ भी कर लिए यहां माल लिए प्रश्ण वाचक की कर लिए अपना ना से क्या हो गया निश्चे वा है कुछ भी कर सकते हैं अपना सपना यानि ऑसे अनिश्चे पॉसे चाय पुरुस कहिए चाय प्रश्ण कहिए बाते कहिए ना से निजवाचक कहिए या आपको निश्यवाचक कहिए सवसे सम्मंदवाचक पॉसे प्रश्ण वाचक नौसे निजवाचक ठीक है अब जो भी कह लीजे तो ये च्छे आपको आजाएंगे यानि एक दो तीन चार पांच छे च्छे आपको यहां मिल जाएंगे यानि च्छे प्रकार की यह क्या होते हैं सरुनाम होते हैं और इन्ध नहीं हमने जो आपसे बात किया था वह सरुनाम के यहां पर संख्या भी हो गई और सरुनाम के भेद भी हो गए यानि इन पांच पॉइंट को लेकर के जो हमने बात किया वह हमने बताया अब इसी की ब्याख्या जो भेद है इसकी ब्याख्या के बारे में हम आपसे बात करे करेंगे लेकिन आज नहीं करेंगे यह नेक्स्ट वीडियो में इसके भेद की हम बात करेंगे और उसको हम समाप्त करेंगे ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही